बच्चों, आज एक बहुत ही प्रतिभाशाली बाल कलाकार को हम आपसे मिलवाने जा रहे हैं, जो हमारे आज के मुस्कान प्रोग्राम की शाइनिंग स्टार भी है और जिन्होंने चित्रकला के क्षेत्र में उत्कृष्ट प्रतिभा का प्रदर्शन किया है। वो प्रतिभा है रिया जैन। बाल मित्रों, अब तक रिया ने आठ अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिता 20 राष्ट्रीय 75 जिला और राज्य स्तरीय प्रतियोगिताओं सहित 100 से अधिक पेंटिंग प्रतियोगिताओं में जीत हासिल करना निश्चित ही बहुत गर्व की बात है, बहुत फख्र की बात है। रिया, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने प्रोग्राम मुस्कान में। अपने बारे में आप कुछ हमें बताएँ।
मैंने पेंटिंग करना जब मैं आठ साल की थी तब से शुरू किया था और मैंने जब मैं पेंटिंग स्टार्टिंग में शुरू किया था तो वो मैंने एक हॉबी की तरह ही शुरू किया था। फिर धीरे धीरे मैंने कॉम्पिटिशन्स में पार्टिसिपेट किया और स्टार्टिंग में जब मैं कंपटीशन में जाती थी तो जब मैं छोटी थी तो ज़्यादातर ऐसा होता था कि मुझे प्राइज़ नहीं मिलता था। लेकिन फिर मेरे मम्मी और मेरे पापा मुझे मोटिवेशन देते थे और बोलते थे, इस बार नहीं तो अगली बार मिलेगा। और फिर मुझे धीरे धीरे करके प्राइज़ मिलना स्टार्ट हुए और अब मुझे हंड्रेड प्लस प्राइजेस मिल चुके हैं। और मैंने थर्टीन इयर्स की एज में पेंटिंग में जूनियर सर्टिफिकेट कोर्स भी पास किया है।
इतनी कम उम्र में इतनी सारी उपलब्धियों का रसास्वादन आप कर चुकी हैं, निश्चित ही आपकी मेहनत और परिश्रम का ही परिणाम है। और रिया, और अपने बारे में आप बताएँ,
मुझे जुलाई 2019 में government of India ministry of earth science ने नेशनल पेंटिंग कंपटीशन ऑर्गेनाइज किया था। तो उसमें मुझे नेशनल लेवल पर सेकंड प्राइज़ मिला था और मुझे ऐसे बहुत कई प्राइजेस मिल चुके हैं नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पे। और मुझे सिर्फ़ पेंटिंग में ही नहीं, मुझे कराटे में भी मुझे नेशनल लेवल के टेन मेडल्स मिले हैं और ऐसे राइटिंग में भी मुझे नेशनल लेवल का सेकंड प्राइज़ मिला है, वो government of India water conservation ने ऑर्गेनाइज़ किया था तो उसमें मुझे सेकंड प्राइज़ मिला था। और मैं, मैंने बैकर्स में भी स्टेट लेवल पे टॉप किया है और स्केटिंग में भी मैं स्टेट लेवल की प्लेयर हूँ। तो मेरा पेंटिंग के साथ साथ ये सब भी चीज़ें मैं करती हूँ और मुझे ऐसी चीज़ें पसंद हैं। और मैं अलग अलग इनोवेटिव प्रोजेक्ट्स भी बनाती हूँ, जिस, जो लोगों का मतलब हेल्प के लिए, जैसे अभी मैंने रिसेंटली एक मल्टीपर्पज़ अम्ब्रेला बनाया था, जो काफ़ी यूज़फुल निकला और वो बहुत लोगों ने पसंद किया।
क्या था मल्टीपर्पस अम्ब्रेला, क्या कंसेप्ट था इसका?
अम्ब्रेला में मैंने बनाया था कि अपन को जब गर्मी में बाहर जाएँ तो उसमें मैंने फ़ैन लगाया था जिससे लोगों को हवा दे सके, हवा मिल सके। और मैंने उसमें मोबाइल चार्जिंग का लगाया था, कॉलिंग सिस्टम लगाया था, जीपीएस सिस्टम भी लगाया है। और भी मैंने उसमें कई सारी लाइट्स लगाई थी जिससे अंधेरे में लोगों को लाइट की ज़रूरत ना पड़े जब बारिश हो रही हो। और ऐसी बहुत सारी चीज़ें लगाई थी और वो सब सोलर पैनल से चार्ज होती थी उसकी बैटरी, तो वो काफ़ी यूज़फुल रही।
बाल मित्रों, कहते हैं कि प्रतिभा एक खुशबू की तरह होती है जो निश्चित ही चारों ओर अपना प्रभाव छोड़ती है। तो मल्टी टैलेंटेड रिया हमारे साथ है। न सिर्फ ड्राइंग और पेंटिंग कॉम्पिटिशन्स में इन्होंने ढेर सारे पुरस्कार अर्जित किए हैं, इसके साथ ही कई सारे ऐसे कॉम्पिटिशन्स हैं जिनमें इन्होंने हिस्सा लिया और हमारे शहर का, देश का ये नाम ऊँचा कर रही हैं।
मुझे प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार 22 जनवरी को मिला। ये पुरस्कार मुझे दिल्ली में राष्ट्रपति भवन में माननीय राष्ट्रपति जी के हाथों मिला और और मैं 24 तारीख को माननीय प्रधानमंत्री जी से मिली थी और उन्होंने भी मुझे प्रोत्साहन किया और मैंने उनको एक पेंटिंग भी गिफ्ट की, जिसमें मैंने उनको, मैंने पेंटिंग में बनाया था उनकी माँ और उनका पोर्ट्रेट बनाया था, जिसमें उनकी माँ उनका तिलककरण कर रही हैं। तो मैंने पेंटिंग गिफ्ट करते समय प्रधानमंत्री जी से पूछा था कि आप देश के काम में इतना व्यस्त रहते हैं तो जब आपको अपनी माँ की याद आती है तो आप क्या करते हैं? तो उन्होंने तब कहा कि मैं, मुझे माँ की याद आती तो माँ को याद करता हूँ। लेकिन जब वो हम बच्चों से बात कर रहे थे तब उन्होंने बताया कि जब मैं बहुत थक जाता हूँ और मुझे एक एनर्जी चाहिए रहती है तो मैं अपनी माँ को याद कर लेता हूँ और मेरी सा, मेरी सारी थकान मिट जाती है और मुझे एक पॉजिटिव एनर्जी मिलती है।
सारी थकान मिट जाती है जी।
वो हमें मेहनत से करना चाहिए पूरे लगन से, और चाहे कितना भी बड़ा प्राइस मिल जाए हमें मतलब घमंड नहीं होना चाहिए, हमें उसमें मेहनत करना चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए।
रिया, निश्चित ही बहुत ही तारीफ की बात है, ये फक्र की बात है कि आपने इतने सारे अचीवमेंट हासिल किए हैं और हम तो यही चाहेंगे कि आप नित नई उन्नति के सोपान करें, बहुत आगे बढ़े रिया। इसके साथ ही आपको भोपाल का बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का ब्रांड एम्बेसडर और महिला और बाल विकास मंत्रालय द्वारा बनाया गया है, ये भी हमें आपके बारे में मालूम चला।
हाँ।
कैसे
और और 26 जनवरी राजपथ की परेड में शामिल हुई थी। और
कैसे आप मैनेज करती हैं पढ़ाई को और जो आपकी अदर एक्टिविटीज हैं, करिकुलर को करिकुलर एक्टिविटीज को पढ़ाई के साथ कैसे आप मैनेज कर पाती हैं?
जब मैं फ्री रहती हूँ तो मैं अपने मोबाइल जैसे बच्चे चलाते हैं उसको ना चला के मैं अदर एक्टिविटीज़ में ध्यान देती हूँ, जैसे पेंटिंग करती हूँ या कराटे या कभी कुछ नया मॉडल बनाती हूँ। और जो चीज़ मैं बन जब पढ़ाई कर रही होती हूँ सिर्फ पढ़ाई पे ध्यान देती हूँ और जब मैं पेंटिंग करती हूँ तो सिर्फ पेंटिंग पे ध्यान देती हूँ। मतलब जो चीज़ मैं कर रही हूँ उस पर मैं पूरा फोकस करती हूँ, दूसरी चीज़ों के बारे में नहीं सोचती हूँ।
रिया, निश्चित ही आप अपने साथ के मित्रों के लिए प्रेरणा स्रोत का काम कर रही हैं, पर हम चाहेंगे कि आप इस प्रोग्राम के माध्यम से जो आपका ये प्रोग्राम सुन रहे हैं अपने मित्रों के लिए क्या संदेश देना चाहें।
मैं उनसे ये कहना चाहूँगी कि आप जो आगे करना चाहते हैं, जो बनना चाहते हैं और आपका जिसमें इंटरेस्ट हो और जो आपका टैलेंट हो उसे आप कभी नहीं छोड़िए, उसको हमेशा आगे बढ़ाइए और अपने पूरे इंटरेस्ट के साथ कीजिए। और आपको अभी नहीं तो कभी ना कभी तो उसमें सफलता मिलेगी, बस आपको उसको पूरी लगन के साथ और मेहनत के साथ करना पड़ेगा। और अगर आपको जितने भी बड़े कोई भी प्राइज़ मिल जाए, लेकिन आप अपने आप में कभी घमंड मत लाइए कि अब मुझे इतना बड़ा प्राइज़ मिल गया है, और हमेशा लगन के साथ मेहनत करते रहिए।
बहुत अच्छी बात अभी रिया ने आप सब। रिया, इसके अलावा हम आपसे जानना चाहेंगे कि आपके पास जब कभी भी फ्री वक्त होता है तो उस समय का आप सदुपयोग कैसे करती हैं, क्या पसंद करती हैं? ना
मैं उसमें पेंटिंग करना पसंद करती हूँ और उसमें मैं खेलना भी पसंद करती हूँ, बैडमिंटन और साइकिल चलाना। तो मैं टीवी भी देखती हूँ मैं और रेडियो भी सुन।
रिया इन सब चीज़ों में जो भी आप एक्टिविटीज़ कर रही हैं, इसमें आपको घर में सभी का सहयोग मिलता है?
हाँ, मुझे मेरे मम्मी पापा बहुत सपोर्ट करते हैं और मम्मी पापा के सपोर्ट से ही मैं इतनी आगे तक पहुँची हूँ।
रिया, महिला एवं बाल विकास मंत्रालय द्वारा आपको बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है, तो हम चाहेंगे कि इस बारे में आप क्या सोच रखती हैं?
मैं ये कहना चाहूँगी कि आज बेटे और बेटियाँ एक समान हैं। मेरे मम्मी पापा ने मुझे और मेरे भाई को इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ दी, इसके कारण ही मैं इतने आगे तक पहुँच चुकी हूँ। तो जो कोई भी मुझे सुन रहा है उन सभी से मैं ये कहना चाहूँगी कि आप अपने बेटे और बेटियों को समान सेम अपॉर्चुनिटीज़ दीजिए, जिससे और वो जो भी काम करना चाहे, जिस भी फील्ड में आगे बढ़ना चाहे, उन्हें उसमें आगे बढ़ने दीजिए, क्योंकि अगर बेटा अभिमान है तो बेटियाँ भी वरदान है। और हमारी जो बेटियाँ, अगर हम उनको पढ़ाएंगे लिखाएंगे तो हमारा पूरा घर, समाज, प्रदेश और हमारा पूरा देश शिक्षित होएगा और हमारा वो बेटियाँ हमारे देश का एक दिन नाम ज़रूर रोशन करेंगी।
बिल्कुल सही कहा रिया आपने कि
और कर भी रही हैं। अगर बेटा अभिमान है तो बेटियाँ भी वरदान हैं।
बिल्कुल सही एक मैसेज आपने कन्वे किया है कि बेटा और बेटी में किसी तरह का अंतर हमें नहीं समझना चाहिए। और यदि देखना चाहते हो इनकी ऊंची उड़ान को, यदि देखना चाहते हो इन बेटियों की ऊंची उड़ान को, तो थोड़ा और ऊंचा कर दो इस आसमान को।